SBT news को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।
नमस्कार, SBT news पर पेश है राजस्थान के श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। श्रीगंगानगर में आज शुक्रवार को एक बार फिर कोरोना बम फटा। जिले में एक साथ 8 कोरोना संक्रमित मिले हैं। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय के वार्ड नंबर 11, 12, 13 और 4 से 1 1, रिको से 1, घड़साना में 1 और विजयनगर में 2 कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। श्रीगंगानगर जिले में अब तक कुल 39 रोगी मिल चुके हैं। इनमें 2 रोगियों की मौत हो चुकी है। सूरतगढ़ थर्मल में 220 केवी ट्रांसफार्मर में तकनीकी खराबी के बाद श्रीगंगानगर जिले की सप्लाई ठप हो गई है। दोपहर करीब 12 बजे अचानक विद्युत सप्लाई बाधित होने से लोग गर्मी में परेशान हो उठे। प्रसारण निगम के एक्सियन नरेश लालगढ़िया ने बताया कि कलेक्ट्रेट, जिला अस्पताल और कुछ मार्केट एरिया में वैकल्पिक व्यवस्था से सप्लाई दी गई है। बाकी शहर और ग्रामीण इलाके में विद्युत सप्लाई बाधित है। श्रीगंगानगर में 2 दिन पहले न्यू अग्रसेन नगर के जिस व्यक्ति की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, कल शाम को उसकी बीकानेर में उपचार के दौरान मौत हो गई। स्वास्थ्य विभाग ने परसों रात को ही इस रोगी को बीकानेर रेफर कर दिया था। मृतक कोरोना रोगी का शव आज शाम तक बीकानेर से श्रीगंगानगर आने की संभावना है। शव आने के बाद जिला प्रशासन और मेडिकल टीम की निगरानी में उसका अंतिम संस्कार करवाया जाएगा। पीएमओ डॉक्टर KS Kabra ने बताया कि दिल्ली से आया युवक गुर्दा रोग से पीड़ित था। शहर में अब तक कोरोना के 2 रोगियों की मौत हो चुकी है। राजस्थान में राज्यसभा की रिक्त हुई 3 सीटों पर आज मतदान हुआ। इस बार का राज्यसभा चुनाव सीमावर्ती श्रीगंगानगर क्षेत्र के लिए शुभ साबित होने के आसार हैं। इसकी वजह यह है कि इस दौरान लगभग एक सप्ताह जयपुर प्रवास पर रहे श्रीगंगानगर विधायक राजकुमार गौड़ की भागदौड़ और व्यक्तिगत रुचि के साथ सक्रियता। दरअसल कांग्रेस ने राज्यसभा चुनाव के दृष्टिगत अपनी पार्टी समर्थन देने वाले विभिन्न दलों और निर्दलीय विधायकों को लगभग 10 दिन पहले ही जयपुर बुला लिया था। इन 10 दिनों का स्थानीय निर्दलीय विधायक राजकुमार गौड़ ने भरपूर फायदा उठाया और इस दौरान अपनी व्यस्तताओं में से समय निकालकर सचिवालय पहुंचकर संबंधित अधिकारियों और मंत्रियों तथा स्वयं मुख्यमंत्री से क्षेत्र की प्रमुख समस्याओं पर चर्चा की। श्रीगंगानगर कालूवाला बाईपास पर शुक्रवार सुबह 2 ट्रकों की भिड़ंत हो गई, लेकिन गनीमत रही कि इससे कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ। भिड़ंत की सूचना पाकर सदर पुलिस मौके पर पहुंची। इस संबंध में किसी ने पुलिस को कार्रवाई के लिए परिवाद नहीं दिया। पुलिस के अनुसार लापरवाही के चलते ट्रकों की भिड़ंत हुई। चुनावड़ के राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय में शुक्रवार को परीक्षार्थी के नहीं आने से परीक्षा नहीं हो पाई। वहीं विद्यालय में सन्नाटा पसरा रहा और परीक्षार्थी के इंतजार में 7 कर्मचारी बैठे रहे। परीक्षा बोर्ड के प्रभारी भीम सिंह ने बताया कि परीक्षा को लेकर हर तरह की व्यवस्थाएं की गई। विद्यालय को सैनिटाइज किया गया। विद्यालय के प्रिंसिपल अमरजीत सिंह का कहना है कि परीक्षा को लेकर पूरी तरह की व्यवस्थाएं की गई, लेकिन आश्चर्य की बात है कि शुक्रवार को कक्षा 12वीं की छात्रा मनप्रीत कौर बराड़ के अनुपस्थित होने के कारण पेपर नहीं हो पाया।
श्रीगंगानगर क्षेत्र में पड़ रही भीषण गर्मी ने आमजन के हलक सुखाकर रख दिए हैं। अधिकतम तापमान में आंशिक कमी होने के बावजूद गर्मी के तेवर बरकरार हैं। गर्म हवाओं से बचने के लिए दुपहिया वाहन चालक साफे लपेटकर चल रहे हैं। धूप से बचाव के लिए छतरियों और शीतल पेय पदार्थों की मांग बढ़ी है। आज सुबह 11:30 बजे अधिकतम तापमान 39.6 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 32.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। हनुमानगढ़ टाउन थाना क्षेत्र में शुक्रवार तड़के 3 बजे चोरों ने वाल्मीकि चौक स्थित एसबीआई एटीएम में चोरी करने की कोशिश की। चोरों को सफलता नहीं मिली, लेकिन ये घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। फुटेज में एक नकाबपोश नजर आया है। एटीएम तोड़ने के चक्कर में एटीएम का लॉक, पासबुक मशीन क्षतिग्रस्त हो गई। शाखा प्रबंधक राजेश कुमार की सूचना पर पुलिस ने मौका मुआयना किया। श्रीगंगानगर में रोटरी क्लब रजवाड़ा की ओर से कोविड-19 वैश्विक महामारी से उत्पन्न आपातकालीन परिस्थितियों को देखते हुए राजकीय जिला चिकित्सालय में एक वेंटिलेटर, 25 पीपीई किट और 200 हैंड ग्लव्स व 500 मास्क तथा 2 अल्ट्रा थर्मामीटर प्रदान किए गए हैं। अध्यक्ष शिवशंकर वशिष्ठ ने बताया कि श्रीगंगानगर में कोरोना मरीजों की बढ़ रही संख्या तथा अस्पताल की आवश्यकता के मद्देनजर रोटरी इंटरनेशनल ने आपातकालीन ग्रांट के तहत रोटरी क्लब रजवाड़ा को उपरोक्त सामग्री राजकीय जिला चिकित्सालय में देने के लिए उपलब्ध करवाई, जिसे आज राजकीय चिकित्सालय को भेंट किया गया। हनुमानगढ़ जिले के टिब्बी क्षेत्र में 76 वर्षीय कोरोना रोगी नेगेटिव हो गया है। कैंसर से पीड़ित इस रोगी की दूसरी रिपोर्ट भी नेगेटिव आई है। पीएमओ डॉक्टर MP Sharma ने बताया कि 17 जून को जांच के लिए बीकानेर भेजे गए 161 सैंपलों में से बचे हुए 2 की रिपोर्ट शुक्रवार को मिली। दोनों रिपोर्ट नेगेटिव रही, जबकि एक सैंपल की रिपोर्ट आनी बाकी है। उनके अनुसार 48 में से 32 रोगी रिकवर हो चुके हैं। श्रीगंगानगर के कर्फ्यूग्रस्त क्षेत्रों में पुलिस की निगरानी में गतिविधियां सामान्य हैं। गुरुवार के बाद शुक्रवार दोपहर तक कोई नया रोगी नहीं मिला। अब जिला पुलिस की ओर से जवाहर नगर के sector number 5, city hospital, Vinoba Basti क्षेत्र, बी ब्लॉक और राणा प्रताप कॉलोनी, पुराने आबादी के ward number 14, Gangaur Nagar, P block और न्यू अग्रसेन नगर में कर्फ्यू प्रभावी है। इन क्षेत्रों में आवागमन ठप है। श्रीगंगानगर नई धान मंडी में शुक्रवार को खुली बिक्री के लिए ही जिंसों की आवक हुई। एफसीआई खरीद केंद्रों पर बारदाना नहीं होने के कारण सरकारी गेहूं खरीद के लिए कल किसानों को पास जारी नहीं किया गया था। कृषि उपज मंडी समिति सचिव लाजपत राय खुराना ने बताया कि आज खुली बोली हो रही है। गेहूं, चना, जौ और सरसों की आवक हो रही है। राजस्थान रोडवेज की श्रीगंगानगर जिले में अब 52 बसों का संचालन हो रहा है। इनमें से 36 बसें अनूपगढ़ डिपो की और बाकी गंगानगर डिपो की है। कुछ बसें बीकानेर और हनुमानगढ़ डिपो से भी चल रही हैं। इन सभी बसों को पूर्व निर्धारित ग्रामीण स्टॉपेज पर ही सवारियों के लिए रोका जा रहा है। आगार प्रबंधक मनोज कुमार बंसल ने बताया कि जिले में सूरतगढ़, अनूपगढ़, श्रीकरणपुर, सादुल शहर और केसरी सिंहपुर मार्ग पर चलाई जा रही बसों को लॉकडाउन से पूर्व की भांति सवारी लेने और छोड़ने के लिए ग्रामीण स्टॉपेज पर रोका जा रहा है।
हनुमानगढ़ जिले के नोहर कस्बे से दिन दहाड़े एक मोटरसाइकिल चोरी हो गई। पीड़ित ने इस मामले में पुलिस थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। परिवादी पवन कुमार ने बताया कि 18 जून की दोपहर को वो अपनी बाइक लेकर बाजार में किसी काम से गया था। थोड़ी देर बाद उसने वापस आकर देखा तो बाइक गायब थी। अज्ञात उसे चुरा कर ले गए। हनुमानगढ़ जिले के भादरा थाना क्षेत्र के एक सूने घर में चोरी की वारदात हो गई। घर के मालिक ने रिपोर्ट देकर अज्ञात के खिलाफ घरेलू सामान चुराने के आरोप में मुकदमा दर्ज करवाया है। पुलिस ने बताया कि सुमन चौधरी ने रिपोर्ट दी कि 14 जून को वो घर पर नहीं थी। अज्ञात घर में घुसकर घरेलू सामान चुरा कर ले गया। वापस आने पर चोरी का पता चला। हनुमानगढ़ सदर थाना क्षेत्र के गांव पक्का सारना में लगे एक ट्रांसफार्मर से तेल चुराने के मामले में विद्युत विभाग ने अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। पुलिस ने बताया कि तकनीकी सहायक गुरजंट सिंह ने रिपोर्ट दी है। परिवादी के अनुसार पक्का सारना में लगे ट्रांसफार्मर से अज्ञात 9 जून की रात को तेल चुरा कर ले गया।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT news को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।